स्वागत है आप सभी का। नमस्कार, मैं हूं Preeti Singh. अगले आधे घंटे में होंगी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें, राज्यों की सुर्खियों और मौसम के हाल पर भी डालेंगे नजर। आइए शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ। तुर्की में ऑपरेशन दोस्त में शामिल एनडीआरएफ बचाव दलों के साथ प्रधानमंत्री का संवाद। कहा, भारतीय बचाव दल ने दुनिया में रोशन किया देश का नाम, भविष्य में काम आएगा अनुभव। हर युवा को रुचि और योग्यता के अनुसार मिले नए अवसर। उत्तराखंड के रोजगार मेले में बोले प्रधानमंत्री, युवाओं से सशक्त और समृद्ध देश बनाने की दिशा में आगे बढ़ने की अपील। मेघालय और नागालैंड में चरम पर चुनाव प्रचार। नागालैंड के मौन में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की रैली। कांग्रेस नेता राहुल गांधी 22 फरवरी को मेघालय में करेंगे चुनावी जनसभा। अचानक यूक्रेन की राजधानी पहुंचे अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन। 500 मिलियन डॉलर की सहायता देने का ऐलान। राष्ट्रपति पुतिन को दी चुनौती, कहा यूक्रेन के साथ खड़ा है अमेरिका। और आईएसएसएफ विश्व कप निशानेबाजी में भारतीय खिलाड़ियों का शानदार प्रदर्शन। 10 मीटर एयर राइफल में रुद्रांश नर्मदा का सोने पर निशाना। सांगवान और वरुण तोमर ने भी जीता गोल्ड। तुर्की में भयानक भूकंप के बाद मदद के लिए गए एनडीआरएफ के जवानों से आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संवाद किया। ये जवान कल रात ही बचाव अभियान से वापस लौटे हैं। बचाव दल से संवाद में प्रधानमंत्री ने कहा कि किसी भी आपदा के बाद उसका गोल्डन आवर बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। इस आपदा के बाद आप लोग जितनी जल्दी पहुंचे ये काबिल तारीफ है और आप लोगों की सेवा कार्यों से हजारों लोगों को बचाया जा सका। तुर्की में आए भीषण भूकंप में मददगार बनकर पहुंची भारत की एनडीआरएफ का ऑपरेशन दोस्त पूरा हो चुका है। अपने मिशन को अंजाम देकर टीम सकुशल वतन वापस गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तुर्की में ऑपरेशन दोस्त में शामिल हुए एनडीआरएफ और अन्य संगठनों के भारतीय बचाव दलों के साथ बातचीत के मौके पर कहा कि हमारे डॉग स्क्वाड के सदस्यों ने गजब का दम दिखाया। हमारी संस्कृति ने हमें वसुधैव कुटुंबकम सिखाया है। हम पूरी दुनिया को एक परिवार मानते हैं। जब परिवार का कोई सदस्य मुसीबत में हो तो उसकी मदद करना भारत का कर्तव्य है।
संकट की किसी घड़ी में, चाहे वो साइक्लोन हो, बाढ़ हो या फिर भूकंप जैसी आपदा, जैसे ही एनडीआरएफ की वर्दी में आप और आपके साथी फील्ड पर पहुंचते हैं, लोगों की उम्मीद लौट आती है, विश्वास लौट आता है। ये अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धि है। जब किसी फोर्स में कुशलता के साथ संवेदनशीलता जुड़ जाती है, उसका एक मानवीय चेहरा बन जाता है, तो उस फोर्स की ताकत कई गुना बढ़ जाती है। एनडीआरएफ की इसके लिए मैं विशेष रूप से प्रशंसा करूंगा। साथियों, आपकी तैयारियां को लेकर देश आश्वस्त है, लेकिन हमें यही नहीं रुकना है। हमें आपदा के समय राहत और बचाव के अपने सामर्थ्य को और अधिक बढ़ाना है। हमें दुनिया के सर्वश्रेष्ठ राहत और बचाव दल के रूप में अपनी पहचान को सशक्त करना होगा।
जब भारतीय टीम तुर्की से रवाना होने के लिए एयरपोर्ट पहुंची तो उन्हें भव्य विदाई देने के लिए सैकड़ों स्थानीय लोग जमा हो गए। भूकंप के बाद मदद करने पहुंची एनडीआरएफ और सेना के फील्ड हॉस्पिटल की टीम ने सैकड़ों लोगों की न केवल जान बचाई बल्कि हजारों की संख्या में घायल लोगों का इलाज भी किया।
Within 1 or 2 hours of setting up the hospital, just saying that ki we are ready, patients started to just, uh, come. So like there was no stopping after that. And after almost completing, uh, 10 to 11 days there, we have seen almost, uh, 3,600 patients, and especially with the help of all the seniors and, uh, my all the volunteers that were there at that time.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने युवाओं से सशक्त और समृद्ध देश बनाने की दिशा में आगे बढ़ने की अपील की है। प्रधानमंत्री ने कहा कि केंद्र सरकार ने बीते कुछ महीनों में देश भर में लाखों युवाओं को नियुक्ति पत्र दिए हैं और 8 करोड़ युवा पहली बार उद्यमी बने हैं। उत्तराखंड रोजगार मेले को डिजिटल माध्यम से संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि सरकार का प्रयास है कि हर युवा को उसकी रुचि और योग्यता के अनुसार नए अवसर मिलें, सभी को आगे बढ़ने का उचित माध्यम मिले। सरकारी सेवाओं में भर्तियों का ये अभियान भी इसी दिशा में उठाया गया एक कदम है। प्रधानमंत्री ने कहा कि युवाओं को स्वरोजगार के अवसर और रोजगार मिलने से देश सशक्त और समृद्ध होगा।
आज आप प्रवेश कर रहे हैं, वो सिर्फ आपका जीवन बदलने का नहीं, बल्कि वो व्यापक बदलाव का माध्यम है। अपने सेवा भाव से आपको राज्य और राष्ट्र में विकास और विश्वास के प्रयासों में अपना भरपूर योगदान देना है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि सरकार का निरंतर प्रयास रहा है कि उत्तराखंड की युवा पीढ़ी अपने गांव की तरफ लौटे। इसके लिए पहाड़ में ही रोजगार और स्वरोजगार के नए अवसर बनाए जा रहे हैं।
हमें उस पुरानी धारणा को बदलना है कि पहाड़ का पानी और पहाड़ की जवानी पहाड़ के काम नहीं आती। ये चीज हमें बदलनी है। इसलिए केंद्र सरकार का निरंतर प्रयास रहा है कि उत्तराखंड के युवाओं और ये हमारी युवा पीढ़ी अपने गांवों की तरफ लौटे। इसके लिए पहाड़ में रोजगार और स्वरोजगार के नए अवसर बनाए जा रहे हैं।
और अब बात नागालैंड और मेघालय विधानसभा चुनाव से जुड़ी खबरों की। नागालैंड में विधानसभा चुनाव के लिए जो प्रचार है वो चरम पर पहुंचा हुआ है। सभी राजनीतिक दलों के नेता मतदाताओं को अपने उम्मीदवारों के पक्ष में करने के लिए सभी प्रयास कर रहे हैं। गृहमंत्री अमित शाह ने आज राज्य के मौन में रैली को संबोधित किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि नागा समुदाय में विशेषकर महिलाओं का जो सम्मान है उसकी पूरे देश में प्रशंसा हो रही है। बीजेपी ने फांगनोन कोन्याक को नागालैंड की सबसे पहली महिला सांसद बनाने का काम किया है।
हमने ईएनपीओ के साथ, ईस्टर्न नागालैंड पीपल्स ऑर्गेनाइजेशन के साथ चर्चा की, उनकी मांगों को समझा है और मैंने विश्वास दिलाया है कि चुनाव के बाद
अगर हमने ईएनपीओ के साथ, ईस्टर्न नागालैंड पीपल्स ऑर्गेनाइजेशन के साथ चर्चा की, उनकी मांगों को समझा है और मैंने विश्वास दिलाया है कि चुनाव के बाद
रियो साहब के नेतृत्व में एनडीए की जो सरकार बनेगी, हम आपकी सारी समस्याओं का समाधान करेंगे।
रियो साहब के नेतृत्व में एनडीए की जो सरकार बनेगी, हम आपकी सारी।
मेघालय में राजनीतिक पार्टियां वोटिंग से पहले धुआंधार प्रचार में जुटी हैं। वहीं दूसरी तरफ निर्वाचन आयोग भी चुनाव को लेकर पूरी तरह से तैयार है। Sansad TV संवाददाता सूरज मोहन झा ने चुनाव तैयारियों को लेकर बात की राज्य के मुख्य निर्वाचन अधिकारी से।
मेघालय विधानसभा चुनाव में 27 फरवरी को मतदान होना है और मेघालय में सभी तरह की तैयारी हो चुकी है। अभी हम इस समय मौजूद हैं चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर मेघालय के फ्रेडरिक रॉय खारगोनकर साहब के साथ, जो पूरे मेघालय में मतदान की तैयारी को देख रहे हैं। सर, हमें बताएं, मेघालय में शांतिपूर्वक मतदान हो, इसके लिए आप लोगों ने क्या तैयारियां की हैं?
हाँ, तो जो हमारे सत्ताईस तारीख को जो चुनाव होने वाले हैं तो उसकी पूरी तैयार हो रही है, अभी पूरी जम से तैयारी हो रही है और ख़ासतौर पर I mean शांति और लॉ एंड ऑर्डर संभल के रहने के लिए हमारे यहाँ पर 119 कंपनी है सीआरपीएफ के।
और भी लोगों में जागरूकता फैल फैलाने के लिए कि वो ज़्यादा से ज़्यादा मतदान केंद्रों तक पहुंचे और मतदान करें और नब्बे फीसदी से ज़्यादा मतदान हो, तो किस तरह की तैयारी चुनाव आयोग कर रहा है?
तो हमारे जो वोटर एजुकेशन का कैंपेन बहुत ज़बरदस्त से चल रहा है। तो हमें यहाँ पर मेघालय में आपको जानकारी है कि यहाँ पर संगीत, म्यूज़िक का बहुत ही आनंद लेते हैं लोग। तो हमने म्यूज़िक और म्यूज़िक बैंड्स के द्वारा हमने बहुत कैंपेन हमने शुरू किया है। We have about 3482 polling stations. So in some of the areas, as you know, Meghalaya is you know mountainous and you know hilly terrain. तो हमारे polling parties they are doing the best to ensure that there is no voter left behind.
मुख्य निर्वाचन अधिकारी मेघालय के बता रहे थे कि किस तरह से भयमुक्त और अधिक से अधिक मतदान हो, उसको लेकर मेघालय में निर्वाचन आयोग ने तैयारी कर ली है। अब देखना होगा 27 फरवरी को जब मेघालय की जनता मतदान केंद्रों में जाएगी तो क्या पिछली बार के छियासी फीसदी के रिकॉर्ड को वो तोड़ेगी, ये देखने वाली बात होगी। शिलोंग से सूरज मोहन झा के साथ कैमरामैन महावीर सिंह की रिपोर्ट।
तो सीधा शिलोंग चलेंगे। मेरे सहयोगी सूरज मोहन झा इस समय हमारे साथ जुड़े हुए हैं। दीमापुर नागालैंड से पवन कुमार शर्मा संवाददाता हमारे साथ जुड़े हुए हैं, दोनों से हम जानकारी लेते हैं। सूरज, अगर देखें साठ सीटें हैं मेघालय विधानसभा चुनाव में और इस बार बहुत कुछ बदला हुआ है। 2018 में चुनाव के बाद मेघालय डेमोक्रेटिक फ्रंट बना, इस बार ये सभी पार्टियां अलग अलग चुनाव लड़ रही हैं। किस तरह की चुनावी फिजा है, राजनीतिक समीकरण है, थोड़ा समझाइए हमें क्या कुछ चल रहा है।
प्रीति, अगर हम मौसम की बात करें तो मेघालय में मौसम सर्द है, लेकिन चुनावी मौसम की अगर हम बात करें तो काफ़ी गर्माहट है यहाँ पर। जैसा आपने बताया कि मेघालय डेमोक्रेटिक अलायंस 2018 के चुनाव के बाद बना था, जिसमें एनपीपी, बीजेपी, पीडीपी, यूडीपी माफ कीजिएगा सहित कुछ और क्षेत्रीय दल जुड़ के उन्होंने सरकार पाँच साल चलाया था। लेकिन चुनाव से ठीक एक महीने पहले सभी के राहें जुदा हो गई हैं और सभी अलग-अलग चुनाव लड़ रहे हैं। एनएपी, एनपीपी जहां सत्तावन सीटों पर लड़ रहा है, बीजेपी साठों सीट पर लड़ रही है, ऐसे ही यूडीपी चुनाव लड़ रही है। इसी तरह अगर हम दूसरे दल की बात करें, जो कांग्रेस सबसे बड़ा दल हुआ करता था इक्कीस सीटों के साथ, उसके बारह विधायक टूटकर टीएमसी में चले गए और उसकी अगुवाई मुकुल संगमा जो कि पूर्व मुख्यमंत्री थे वो कर रहे थे, वो टीएमसी खेमे में जा मिले हैं और टीएमसी की तरफ से वो ताल ठोक रहे हैं। कांग्रेस ने यहाँ चुनाव की कमान वो विंसेंट पाला जो कि शिलोंग से सांसद है उनके हाथ में दे रखी है। तो सभी अपने अपने तरीके से चुनाव के माहौल को गरमा रहे हैं। यहाँ पर मुद्दे बहुत सारे हैं, जैसे हमने देखा था भारतीय जनता पार्टी की तरफ से गृह मंत्री अमित शाह और प्रधानमंत्री भी कुछ दिनों बाद आने वाले हैं।
जी।
उन्होंने भ्रष्टाचार को मुद्दा बनाया है, केंद्र की योजनाओं को का यहाँ सही तरीके से जो क्रियान्वयन नहीं हुआ है उसको लेकर जो भ्रष्टाचार हुआ है उसको लेकर मुद्दा उठा बनाया है।
हम्म
साथ में मेडिकल की सुविधाओं की बात की है, आयुष्मान भारत के तहत 10 लाख के, के इलाज की बात की है। वहीं कांग्रेस ने 5 सूत्रीय यहाँ वायदे किए हैं, महिला सशक्तिकरण सहित ड्रग मुक्त मेघालय की वो मांग कर रहा है। एनपीपी कर्नाट संगमा की अगुवाई में कह रही है कि 5 साल उन्होंने काम किया है और जनता के बीच उसी का जनादेश लेकर आ रहे हैं।
जी।
तो प्रीति, अगर हम मुद्दों की बात करें तो चुनावी माहौल गरमाया हुआ है। अब देखना है 27 तारीख को किस तरह का जनादेश मेघालय से आता है।
बिल्कुल, तो मेघालय की राजनीति इस बार कुछ ज्यादा ही दिलचस्प होने वाली है। नागालैंड में किस तरह की चुनावी फिजा है, समझते हैं पवन कुमार शर्मा से। पवन, अगर देखें तो नागालैंड में भी 60 सीटें और अगर इस बार देखें तो बीजेपी के साथ ही जो मौजूदा सीएम है नेफ्यू रियो, उनके लिए भी सत्ता बचाने की चुनौती है। 2018 में वो चौथी बार राज्य के सीएम बने थे और कुछ समय पहले ही देखें तो प्रमुख जो विपक्षी दल है एनपीएफ, उसके 21 विधायक रियो की एनडीपीपी में शामिल हुए थे। ऐसे में नेफ्यू रियो के लिए भी चुनाव काफी महत्वपूर्ण है। इस बार आपको किस तरह का मंजर नजर आ रहा है, किस तरह के समीकरण है, क्या कह रहा है नागालैंड?
प्रीति, जहां तक
है कि एनपीएफ के 21 विधायक मिल गए थे दो हज़ार बाईस में एनडीपीपी के साथ और बीजेपी भी इसमें शामिल है सत्ता में, तो विपक्ष तो है ही नहीं यहाँ पे। और महत्वपूर्ण ये तो देखना होगा कि नेफ्यू रियो दोबारा उनके लिए चुनौती है, बीजेपी के लिए भी चुनौती है यहाँ पे।
हम्म
और उनका कहना, दावा तो उनका सबका है, सत्तारूढ़ पार्टी का और जो दल है जो भी एनडीए में शामिल है कि हम दोबारा रिपीट करेंगे। और यही बात आज जो मौन में थे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जो थे, उनकी बातों में भी यही लगा और उन्होंने
जी।
जो थे उस उनकी बातों में भी यही लगा और उन्होंने दावा किया कि हम जनता की समस्याओं को दूर करेंगे। बड़ी बात प्रीति ये है कि पहली बार कोई देश का गृह मंत्री यहाँ पहुंचा है। दो दिन के दौरे पे अमित शाह यहाँ पहुंचे हैं और उन्होंने यहाँ के जितने भी ये मौन जो है शांत इलाका रहा है, यहाँ पे हिंसा की घटनाएं हुई थी, चौदह लोगों की मौत भी हुई थी, इसलिए यही चुना गया।
हम्म जी। हम्म
कोन्याक जो है यहाँ से राज्यसभा सांसद है, पहली महिला राज्यसभा सांसद है और वहां पे जो बीजेपी के उम्मीदवार हैं वो भी कोन्याक ही हैं। तो ये देखना कि उस पे फोकस है बीजेपी का। बड़ी बात यह है कि गृह मंत्री यहाँ पहुंच रहे हैं, आज भी रह रहे हैं, आज वहीं पे वो मौन में ही है मौजूद, वहां पे रात्रि ठहरने वाले हैं।
हम्म
प्रधानमंत्री खुद जो है 24 फरवरी को यहाँ रैली करने वाले हैं और उस रैली में मुख्यमंत्री नेफियू रियो रहने वाले हैं। तो बीजेपी पूरा जोर लगा रही है, प्रधानमंत्री, गृहमंत्री, पार्टी का जो पूरा आला कमान है वो महत्वपूर्ण चुनाव समझता है।
बिल्कुल।
जो तीनों विधान, त्रिपुरा की बात हो चाहे मेघालय हो चाहे नागालैंड हो, तो चौबीस को ये होना है।
हम्म
पर कांग्रेस की तरफ से कोई बड़ा नेता नहीं आया प्रीति, यहाँ पे देखनी बात है विपक्ष की तरफ से। तो मिशन रिपीट करना बीजेपी के लिए यहाँ बड़ी बात है।
बिल्कुल।
और जहां तक मुद्दों की बात है तो गृह मंत्री अमित शाह ने आज भी कहा कि जो नागा जो समस्या है, जहां अशांति रहती थी पहले, अब वो शांत है।
हम्म।
और ये छह जिलों को लेकर एक ईस्टर्न नागालैंड बनाने की मांग होती रही है, उन लोगों से भी वो मिलने वाले हैं आज। इन्हीं जो ये फ्रंट है वहां पे प्रीति, एक ईस्टर्न नागालैंड पीपल्स ऑर्गेनाइजेशन बिल्कुल N.
बिल्कुल, और इस इस मुद्दे को लेकर कहीं ना कहीं जो केंद्र सरकार है वो कोशिश करती भी रही है, एक मैसेज देती भी रही है कि इस मुद्दे पर उसका फोकस है और इनका बातचीत के जरिए कहीं ना कहीं समाधान निकालने की दिशा में वो आगे बढ़ भी रही है। बहुत बहुत शुक्रिया पवन कुमार शर्मा आपका और साथ ही सूरज मोहन झा, आप दोनों का मेघालय और नागालैंड से इस तमाम अपडेट को हम तक पहुंचाने के लिए। आगे बढ़ते हैं। नीतीश कुमार से लंबे समय से टकराव के बाद उपेंद्र कुशवाहा ने आज आखिरकार जेडीयू छोड़ दी। उन्होंने पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफे की घोषणा के बाद नई पार्टी राष्ट्रीय लोक जनता दल के गठन का भी ऐलान कर दिया। पटना में आयोजित एक संवाददाता सम्मेलन में उपेंद्र कुशवाहा ने नीतीश कुमार पर अपनी राजनीतिक पूंजी गिरवी रखने का आरोप लगाया। हालांकि पूर्व केंद्रीय मंत्री कुशवाहा ने फिलहाल एनडीए से फिर से हाथ मिलाने के मुद्दे पर पत्ते नहीं खोले हैं। उपेंद्र कुशवाहा ने मार्च 2021 में अपनी राष्ट्रीय लोक समता पार्टी का विलय जेडीयू में किया था।
नई पार्टी बनाने का काम हमको करना है और नई पार्टी जो बनाने का निर्णय हमारे साथियों ने लिया है, जिसका राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने की जवाबदेही भी मेरे ऊपर सौंपी है, उस पार्टी का नाम है राष्ट्रीय लोक जनता दल। राष्ट्रीय लोक जनता दल, राष्ट्रीय लोक जनता दल।
एनडीए से बाहर निकले थे, तो एनडीए से जब बाहर निकले थे तो राष्ट्रीय जनता दल के साथ गठबंधन में गए थे, तो वहां से भी निकल के चले आए, तो बहुजन समाज पार्टी के साथ गठबंधन बनाए। बहु बहुजन समाज पार्टी और जो कौन है उनकी ओवैसी जी की पार्टी M I M, M I M के साथ मिलकर गठबंधन बनाए और उसमें घोषित करवाए कि उपेंद्र कुशवाहा जी बिहार के मुख्यमंत्री होंगे। तो उस जगह से वो अपने आप को नीचे उतार ही नहीं पाए। वो अपने आप खुद से दिमाग में एक अपने लिए स्थान वो बना चुके और उस स्थान से नीचे नहीं आए। लेकिन फिर भी आप चले गए हैं, नई पार्टी की घोषणा कर रहे हैं, बहुत बढ़िया बात है, हम सब लोग की शुभकामना है, आप जाइए, क्योंकि हम लोग जान रहे थे।
शिवसेना का नाम और चुनाव चिन्ह एकनाथ शिंदे को दिए जाने के चुनाव आयोग के फैसले के खिलाफ उद्धव ठाकरे पक्ष सुप्रीम कोर्ट पहुंचा है। उद्धव ठाकरे के वकील ने सुप्रीम कोर्ट से इस मामले में तत्काल सुनवाई करने की अपील की। उद्धव ठाकरे पक्ष की मांग है कि तीर धनुष चुनाव चिन्ह एकनाथ शिंदे गुट को ना दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट में उद्धव ठाकरे की तरफ से वरिष्ठ अधिवक्ता अभिषेक मनु सिंघवी पेश हुए। निर्वाचन आयोग ने शुक्रवार को एकनाथ शिंदे के नेतृत्व वाले गुट को असली शिवसेना के रूप में मान्यता दी थी और उसे धनुष और तीर चुनाव चिन्ह आवंटित करने का आदेश दिया था।
प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने छत्तीसगढ़ में कथित करोड़ों रुपए के कोयला लेवी घोटाले की जांच के सिलसिले में कई कांग्रेस नेताओं के ठिकानों पर तलाशी ली है। अधिकारियों ने भिलाई के विधायक देवेंद्र यादव, प्रदेश कांग्रेस के कोषाध्यक्ष, राज्य के विभिन्न निगमों के अध्यक्षों, प्रदेश कांग्रेस प्रवक्ता और अन्य लोगों के परिसरों में आज सुबह तलाशी अभियान चलाया। ये छापे ऐसे समय में डाले गए हैं जब छत्तीसगढ़ में 24 फरवरी से कांग्रेस का पिचासीवां सम्मेलन होने वाला है। केंद्र सरकार कीमतों को नियंत्रित करने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रही है और सरकार की कोशिशों से धीरे धीरे महंगाई काबू में आ रही है। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने कहा कि केंद्र सरकार मुद्रास्फीति नियंत्रण के लिए बहुत सारे कदम उठा रही है और लगातार इस पर ध्यान देती रहेगी। बजट पर हुई बहस का जवाब देते हुए उन्होंने मुद्रास्फीति पर काबू पाने के लिए केंद्र सरकार की तरफ से उठाए गए कदमों की जानकारी दी। वित्त मंत्री ने कहा कि खाद्य तेल के लिए पिछले साल से लगातार जो इंपोर्ट है, आयात है, उसे लगभग निशुल्क कर दिया गया है ताकि खाद्य तेल की आपूर्ति सरल हो और ये पर्याप्त मात्रा में रहे।
दलहन का कल्टीवेशन के लिए बहुत इंसेंटिव्स किसान के लिए दे रहे हैं, जिससे आज नहीं कल परसों अगले साल अगले साल अगले क्रॉप में दलहन प्रोडक्शन भारत में उत्पादन ज़्यादा हो। इस बीच में शॉर्ट टर्म मेजर के नाते जहाँ से भी हम इंपोर्ट कर रहे हैं, चाहे वो मसूर हो, मूंग हो, जो भी दल दलहन, उसका ड्यूटी सब घटा करके we brought it down to single digits और कम्प्लीटली रिमूव्ड, जिससे इंपोर्ट सुविधाजनक हो, जल्दी हो और सस्ते में दलहन भारत में मिले। सेकंड, एडिबल ऑयल्स के लिए पिछले तीन साल से लगातार इंपोर्ट फ्री, ऑलमोस्ट फ्री कर दिया, जिससे जहां ऑयल पाम पाम क्रूड आना है या पाम रिफाइंड आना है उसका भी हमने ओपन कर दिया, जिससे एडिबल ऑयल का प्रोडक्शन सप्लाई इजी हो जाए।
और आइए आगे बढ़ते हैं और एक नजर डालते हैं राज्य से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और सिंगापुर के उनके समकक्ष ली सीन लूंग कल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से भारत के यूपीआई और सिंगापुर के पे नाउ के बीच पैसे के ट्रांसफर के लिंक सेवा की शुरुआत के साक्षी बनेंगे। पीएमओ ने इस बारे में जानकारी दी है।
गुयाना के उपराष्ट्रपति भरत जगदेव भारत दौरे पर हैं। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने ट्वीट करके कहा कि ये यात्रा भारत गुयाना द्विपक्षीय सहयोग और लोगों के बीच संबंधों को और मजबूत करेगी। केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव और हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने पंचकुला में ईएसआई के निदेशालय का उद्घाटन किया। साथ ही सोनीपत के राई और बरही की ईएसआई डिस्पेंसरी का शिलान्यास भी किया गया है। एल गणेशन ने आज नागालैंड के इक्कीसवें राज्यपाल के रूप में शपथ ली है। गणेशन ने असम के राज्यपाल प्रोफेसर जगदीश मुखी का स्थान लिया है, जो सितंबर 2021 से नागालैंड का अतिरिक्त प्रभार संभाल रहे थे। उत्तर प्रदेश विधानसभा का बजट सत्र आज से शुरू हो गया। राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने गतिरोध के बीच अभिभाषण पढ़ा। सरकार वित्तीय वर्ष 2023-24 का बजट 22 फरवरी को विधानसभा में पेश करेगी। दिल्ली के उपराज्यपाल वीके सक्सेना ने सेरोगेसी नियमन अधिनियम 2021 से संबंधित मामलों से निपटने के लिए शहर के सभी 11 जिलों में मेडिकल बोर्ड गठित करने को मंजूरी दे दी है। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने आज माता वैष्णो देवी मंदिर में दर्शन किए। साथ ही भवन में तृप्ति भोजनालय और प्रसाद केंद्र का उद्घाटन किया। न्यायमूर्ति संजय कुमार मिश्रा ने आज झारखंड उच्च न्यायालय के चौदहवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने राजभवन में उन्हें पद की शपथ दिलाई। इस साल की पहली सोमवती अमावस्या पर लाखों श्रद्धालुओं ने हरिद्वार के पवित्र हर की पौड़ी में डुबकी लगाई। लाखों की संख्या में पहुँचे श्रद्धालुओं के लिए प्रशासन की ओर से चाक चौबंद व्यवस्था की गई थी। अरुणाचल प्रदेश आज अपना सैंतीसवां स्थापना दिवस मना रहा है। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने इस मौके पर प्रदेशवासियों को बधाई दी है। अरुणाचल प्रदेश के सैंतीसवें स्थापना दिवस पर आयोजित कार्यक्रम को संबोधित करते हुए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहा कि अरुणाचल प्रदेश सहित पूर्वोत्तर के सभी राज्य देश के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। उन्होंने कहा कि इक्कीसवीं सदी तकनीक यानी टेक्नोलॉजी की सदी है और प्रदेश में भी इसका पूरा इस्तेमाल हो रहा है। राष्ट्रपति ने कहा कि संस्कृति हमारी पहचान है और इसे संजोकर रखना जरूरी है।
महिलाओं के विकास के बिना कभी भी समाज का संपूर्ण विकास नहीं हो सकता है। मुझे ये जानकर प्रसन्नता हुई है कि अरुणाचल प्रदेश की पंचायतों में महिलाओं का प्रति, प्रतिनिधित्व लगभग सैतालीस प्रतिशत है। इस विशेष उपलब्धि के लिए मैं अरुणाचल प्रदेश की महिलाओं और यहाँ के सभी निवासियों को बहुत बहुत बधाई देती हूँ।
भारत के चंद्र अभियान को आगे बढ़ाने के लिए चंद्रयान तीन का विद्युत चुंबकीय व्यवधान और योग्यता संबंधी सफल परीक्षण किया गया है। इस परीक्षण का उद्देश्य ये सुनिश्चित करना है कि अंतरिक्ष के वातावरण में उपग्रह की प्रणालियाँ संभावित विद्युत चुंबकीय स्तरों के साथ मिलकर अच्छे तरह से काम करें। इसरो के मुताबिक उपग्रहों को तैयार करने में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर है। परीक्षण 31 जनवरी और 2 फरवरी के बीच बेंगलुरु के you are Rao उपग्रह केंद्र में किया गया।
परीक्षण के दौरान चंद्रयान के लैंडिंग मिशन के बाद के चरण से संबंधित कई मामलों की पड़ताल की गई है। इनमें देखा गया है कि प्रक्षेपण जो योग्यता है, सभी रेडियो फ्रिक्वेंसी प्रणालियों के लिए एंटीना का जो ध्रुवीकरण है, लैंडर, रोवर, इनकी अनुकूलता समेत तमाम बारीक परीक्षण इसमें शामिल हैं। कुछ और अहम खबरें। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन आज अचानक यूक्रेन की राजधानी कीव पहुंचे। साल भर पहले रूस के आक्रमण के बाद से उनकी यूक्रेन की पहली यात्रा है। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन से मुलाकात के बाद यूक्रेन के राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की ने एक साझा बयान जारी किया। राजधानी कीव पहुंचे अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कहा कि यूक्रेन को अमेरिका का समर्थन मिलता रहेगा। जो बाइडेन ने यूक्रेन की राजधानी में पांच घंटे से ज्यादा का समय बिताया। उन्होंने मेरिंस्की पैलेस में राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की से मुलाकात की। देश के मारे गए जवानों को उन्होंने श्रद्धांजलि दी और यहां अमेरिकी दूतावास के कर्मियों से भी वो मिले। इससे पहले जो बाइडेन पोलैंड के राष्ट्रपति एंड्रेस दुदा से भी मिलने गए थे, लेकिन वहां से वो अचानक कीव पहुंच गए।
It was very late at night in Washington, very early in the morning here in Kyiv. Russian planes were in the air and tanks were rolling across your border. You told me that you could hear the explosions in the background. I'll never forget that. And the world was about to change. I remember it vividly. Because I asked you, I asked you next, I asked you, what is there, Mr. President? What can I do for you? How can I be of help? And I don't really remember what you said to me, but you said, and I quote, gather the leaders of the world.
और जो खेल जगत है उससे जुड़े एक अहम खबर आपको बता दें। काहिरा में चल रही आईएसएसएफ निशानेबाजी विश्व कप प्रतियोगिता में भारतीय खिलाड़ियों का शानदार प्रदर्शन जारी है। रुद्रांश पाटिल और नर्मदा नितिन ने निशानेबाजी विश्व कप में स्वर्ण पदक जीता है। दोनों ने आईएसएसएफ निशानेबाजी विश्व कप के 10 मीटर एयर राइफल प्रतियोगिता में जीतकर भारत को टूर्नामेंट का पहला स्वर्ण पदक दिलाया। रुद्रांश नर्मदा की जोड़ी ने 10 मीटर एयर राइफल मिश्रित टीम फाइनल में हॉलैंड के डेनेडे और एस्तवा को 16-6 से मात देकर सोने का तमगा हासिल किया। वहीं सांगवान और वरुण तोमर की जोड़ी ने भी भारत की गोल्ड को जीता है। भारत के लिए राइफल और पिस्टल शूटिंग के लिए जारी आईएसएसएफ विश्व कप ने भारत दो स्वर्ण पदकों की जीत के साथ पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर पहुंच गया है। और इसी के साथ फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। जाते जाते आपको छोड़ जाते हैं इटली में आयोजित वार्षिक बैटल ऑफ द ऑरेंज की तस्वीरों के साथ। आप अपना अच्छे से ख्याल रखिए और मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।